PTC News दे डिश्टल प्लाटफोर्म तुसी देख रहो मेहाद लीप सिंग हर्याने अते जम्मू कश्मीर दे विच चोणा हो निबढियां ते हुन जीमें चोणा खतम हुई याने एक्जिट पोल दे अंकड़े भी सामने आ गए एक्जिट पोल दे अंकड़े जड़े सामने आयने एककी करके दसांगे कि हर्याने दे विच आकरकार किस दी सरकार बन सकती है क्योंकि एक्जिट पोल दे जो नितीजे आए सी पिछली बार उनना ने सारे ने हैरान कर दिता सी इस करके क्या जासाद है कि किस दी सरकार बन सकती है। कैंडिडेट्स दी किसमत एवीम चे कैद हो गई ते जिवें ही वोटां दा समा खतम होया उस्तो बाद एक्जिट पोल जो आए ओना दे विच्छ जो नतीजे ने ओ हैरान करन वाले ने नतीजे एने कि दैनिक पासकर न्यूज 18 इंडिया एक्सिस माई इंडिया ते रिपब्ल इक्सिट पोल के जोट जोनीत फ़कत है इंडिया इस दे इंडिया स्थ मर्हेंे रहें कि अंग्रस स्टन जो आउच्छ है जारी एक्सिटा 50 ने इस वाद बलाद बीजे पी नो जो दैनिक पासकर ना है उस दे मताबक बीजेपी उननी तो लेके 29 सीटां तक सिमट सक दिये यानि कि बहुमत दे अंकडे तों काफी पिछे जो अंदाजा लगाया जा रहे है इस तो बाद आम आदमी पार्टी दे गल करदा देनिक पास करदा जो एकजिट पॉल है उस दे विच आम आदमी आता है हर्याना दे विच नहीं खुल रहा जो एकजिट पॉल दे विच दैनिक पास करदे अंकडे कहरे ने उस तो बाद होर जेडे अदर्स उमिद्वार ने ओना दे चार तो दस सीटां हासल करन दा अंदाजा लगाया जा रहे है यानि कि दैनिक पास करता कटो कट एक एर हर्याना दे विच कॉंग्रेस इस बार सरकार बना सकती है पर 15 अक्तूबर नू असल चकी नतिजे ओन गे ओ देखन वाली माफ करना इस दे विच आठ अक्तूबर नू आठ अक्तूबर नू किस तरह दा नतिजा होएगा कॉंग्रेस की वाकी अग्गे वदेगी क्योंकि इस नूज एटीन इंडिया ने जो अपने एक्जिट पोल दे विच अंदाजा लगाया है उस दे मताबक हर्याना दे विच कॉंग्रेस उनाठ सीटा उनाठ सीटा हासल कर सकती है ते बीजेपी 21 सीटा ते सिमट सकती है आप दा खाता नहीं खोल लिया है आई एनलडी जीरतों चार तक दे अंकड़े तक जा रही है ते अदर्स जो ने ओच्छे ने ता इस न्यूज एटीन इंडिया दा जो एक्जिट पोल है उस दे मताबक भी कॉंग्रेस सरकार बढ़ां दी नजर आ रही है एक्जिट पोल दे मताबक क्योंकि असल नतीज़े की होंगे उस दे बार INLD तिन तो पं सिटा ते अदर्स तिन तो पं सिटा इस तो बात गल करते हैं रिपब्लिक टीवी पच्वंजा तो बाहट सिटा दे रही है कॉंग्रेस नूँ हर्याना दे विच अठारा तो चोवी बीजेपी नूँ सिफर आपनू INLD तिन तो छे ते अदर्स दो तो आठ य ये असी इस तरह समजण। दिकोशिश करिए जे बीजेपी बारें समजण। दिकोशिश करिए एकजिट पोल दे मताबग तो भीजेपी है थ्ले थल्ले कुल रही। आम आदनी पार्टी ता खाता कोई वी एक्जिट पोल नहीं खोल रहा तो आम आदनी पार्टी सिफर है बीजेपी ती तो थले थले है ते कॉंग्रेस पंजातों उपर है हर्याना देविच ते बाकियां दे जो हाल ने तो अनुदास देते सारे दस तो थले से मट रहे ने हर्याना देविच ते हर्याना देविच इस समें इंट्रस्टिंग अल एए कि एक हजार एकत्ती कैंडिडेट्स दी किस्मत एवीम चे कैद हो गई है अठ अक्तूबर ने जो नतीजे आउन गे ता उस वेले किस्मत खुलेगी आखिरकार कौन जितेगा कौन हारेगा पर आजदा जो अंदाजा है एक्जिट पोल जो अंदाजा लगा रहे ने उस दे मताबक कॉंग्रस हर्याना देविच सरकार बना रही है पर जिनने भी एज एक्जिट पोल कर रहे हैं तो उन्हों देगे उन्हाद मैथट की हुंदा है और कुछ जड़े सियासी माहर हुंदे ने उना दी राय लेंदेने कुछ को पॉकेट्स दे विच जाके कुछ लोकां दी राय लेके फॉर्म पर आया जान दा है उस तो बाद एक किता है यानि पिले बीजेपी नू बहुमत दवाया जा रहा है सी पर अजया होया नी उस तो बाद हुन तक जो एक्जिट पोल दी एजनसिया ने जो भी एक्जिट पोल सामने आ रहे ने उस दे वीच बड़े ही साफ सब्दां वीच यह भी लिखे जा रहा है कि ए सिरफ अंदाजे ने जो सेंपल साइज है बहुत छोटा है असल नतीजे कुछ होर हो सकते ने क्योंकि इस तरह दा जो डिस्क्लेमर है ओ देना पहरे है क्योंकि पिछली बार जो चोण आई है से ओना ने किते एक्जिट पोल नो चूठा करार दे दिता सी तो एसी गल किती हर्यान है दी पर हर्या तक कॉन्फिडेंट सन की असी जितांगे पर एक्जिट पोल और तो बाद उनानों होसला होर बाद गया है कि शायद मुख मंत्री जेडी कुर्सी है उनानों मिल जाएगी पर एक कोई गल बार बार कह रहे हैं आसी कि अठ अठ अक्तूबर नो ही पता लगेगा कि असल देव हैं सुबह भी मैंने बता दिया था आपको और पिछले कितने दिन से कह रहा हूं जब से ने की चुरू किया है कि कॉंग्रस के पक्ष में लहेट चल रही है कौंगर्स हर्यारे में अब की बार हर्यारे में कौंगर्सी सरकार नहीं सीटे के मैं नहीं कहता है लेकिन भारी बहुमत से कौंगर्स बने जारी में साथ से भी उप्रोड़ सकती है और आपके नौन पर्फॉर्मेंस हर इसमें हर वर्ग इससे भी मकोच करें सवाल यह है कौंगर्स की पद्द्द्दी है मेले बनें गे उनसे उनकी राय जाने जाएगी हाई कमंड फैसला करें जो भी फैसला करें इंदूर होगा सबकर अधिकार है आप भी उमीद वारा सकते क उसे नो देमोक्राइसी एवरीबडी एवरीबडी शुड एसपार और जितने ज्यादा मेरी वार होगे इसका मतलब उतनी कांगर्स फार्टी मद्बूत है तक कुमारी शैल जाते रंजीत सिंग सुर्जे वाला जो की अपने आपनों वी कहरे से कि असी भी सीम दे हकदारां सीमदी कुर्स दे हकदारा जो हुड़ा साव ने न은ने किया कि अपनी अपनी जदिया कांग्छावान जो अपनी अच्छावान ने उसनों पालना कोई मड़ी गाल नीए कोई भी सीम दे कुर्सित हकदार हो सकता है पर हुड़ा साब नों ए गलता हुन कितने किते एक क्लियर हो रहे है खुश होन दा मौकाट तरीक तक जरूर है कि मैं अगला मुक्ष मंत्री होँगा हर्याना दे विच इस समय जो एक्जिट पोल कहा रहे ने असल नतीज़े कुछ हो रहे है एक्जिट पोल कहा है रहे है कि बीजेपी इस बार है ट्रिक नहीं मार रही हर्याना दे विच्ट क्योंकि बीजेपी ने पहली वार आई सी 2014 उस्वेले बहमत दे विचाई इसी दे बीजेपी ते साथ चाड़ देता सी उस तो बाद ये लग गया कि बीजेपी के दे कमजोर हो गई है पर बीजेपी नों ए उमीद है सी कि आसी हर्याणे देविच हैट्रिक मारांगे पर एक्जिट पोल मैं वार वार कहना है कि एक्जिट पोल हुन तक एशारा करें ने कि सब्सक्राइब कोई रंग नहीं लाएं थे एकजिट पोल दे मताबक हर्याना देविच जो आम आदमी पार्टी है उसनों एकवी सीट हासल नहीं हो रही जो हुन तक दे एकजिट पोल कह रहे ने हुन अग्गे चल देयां सब तों एहम ते इंटरस्टिंग जो सूबा दस्या जा रहा है जम्मू एंड कश्मीर जम्मू कश्मीर देविच दस सालना बाद चोना हुई याने 2014 तो बाद एक कोई बाद चोन होई उस तो बाद चोन नहीं होई क्योंकि उस तो तारा 378 दिती गए इसी चोना मुल्त भी करनिया पईयां सन उस तो बाद हुन जाके 2004 देविच चोना हो रही आने तो इस बार उते दा नतीजा देखना इसकार के इंट्रस्टिंग रहेगा कि आखिरकार सत्ता देविच क्यों कौन आ रहे है क्योंकि 370 तारा रहाट अन्तो बाद बीजेपी उते जोर शोरनाल चोन पर चार कर रहे ही थे उसनों उमीद सी की असी शायद उते जित आंगे ता सब तो बहला तो बहुत है कि न्यूज एटीन ने जो एक्जिट पोल दे रहा ही सर्वे कराया है जम्मो कश्मीर दे विचे कि निया किस नों सीटा दे रहे है कि जम्मो एलाक्या दे वीच बीजेपी दा अधार है पर कश्मीर इलाक्या दे विच बीजेपी के वीचे किमे सीटां लए कि निया सीटा लेकिया थे अचमीर दाइगी नेशनल कॉंफरेंस मिलके अठाई तो ती नेशनल कॉंफरेंस ते कॉंग्रेस तीन तो छे सीटा हासल कर रहे ने जम्मु कश्मीर देविच यानि कॉंग्रेस ने बहुता वदिया परफॉर्मस नहीं दिती है जम्मु कश्मीर देविच पर नेशनल कॉंफरेंस जो कि फारु पुबा मुफ्ति दी जो पार्टी है पीडीपी उसनू चार तू साथ सीटा न्यूजेटीन एक्जिट पॉल दे विच दे रहे हैं यानि कि जम्मु कश्मीर दे विच पीडीपी पार्टी दा अदार लगपाग एक्जिट पॉल दे मताबक खतम हो रहे हैं उस तो अलावा ब सीटा दे दे तो डेनिक पास करदा एक्जिट पोल की दस दाब्यद्यपी नूँ वी तो 25 सीटा दे रहे है देनिक पास करदा एक्जिट पॉल, उस्टों बाद पीडीपी नूँ ओहिट चार तो साथ सीटा, काम्गरस ते नैशनल कउंफरेंस नू साहीं पहन दिए पैंत tu पर नेशनल कॉन्फरेंश दा अपर हैंड रहेगा नेशनल कॉन्फरेंश नूँ जादा सीट्टा मिरेने एक्जिट पॉल दे मताबक दुज्जे नमबर ते बीजेपी है तो कुल मला के एक गल साफ हो रही है कि जम्मू कश्मीर दे विच जेकर एक्जिट पॉल सही साबत पर सब तो हम गले है कि पीडीपी पीडीपी नूँ जदों इस बार उमीद सी कि आसी इस बार चंगिया सीटा लाएके जावांगे पर जया होया नी महबूबा मुफ्ती जो एनादे आगूरे महबूबा मुफ्ती ते बीजेपी ने रल के एक वर सरकार बनाई सी तारा तीन लोग काने एंटरेटेन करना बंद कर दिता हैं तो ए बड़ी अपने आप देचे हम गाला की कॉंग्रेस दोहा सूब्यां दे विच जो सत्ता वाल वद्दी दखाए दे रही एक्जिट पोल दे मताबक ते एना दोहा सूब्यां दे विच बीजेपी होन बैक सीट यानी की ह अप पोजीशन विच जांदे दखाए दे रही जेकर एक्जिट पोल सई साबत हुंदे ने जेकर सई साबत नहीं हुंदे तान लोग सबाच चोणा दे मताबक जो नतीजा ओ कुछ वी हो सकता है तो ए बड़ी अपने आप दे विचे हरान करन वाली गला है उमर अब्दुल दे मताबक पर इस बार आसवंद बहुत काट हो रहे ने क्योंकि लोग सबाच ओना दे विच एक्जिट पोल जो आए सी उना दे जो भी अंकडे सी सब फेल हो गए सी तो उमर अब्दुल ने ट्वीट करके कि कहा है मैं तो नहीं पाड़के सबना दना वो कह रहे ने आए आ टाइम पास बिल्कुल सही है उमर अब्दुल्ला ने एक टोकट एक गल लिस्यानी एक इती है कि एस सब कुछ टाइम पास है क्योंकि उना ने भी एही गल्दा जिकर किता जो असी वारवरे जिकर कर रहे हैं कि चार जून दो हजार बाइनू जदो लोग सबाच चोन दो हज अब्सा नहीं कर रहे हैं वह कह रहे हैं कि टीवी चैनल लाकि सोशल मीडिया वाले बहुत कुछ कह रहे हैं एक्जिट पोल बहुत कुछ कह रहे हैं पर असल तस्वीर जो ओठ अक्तूबर नों ही साफ हो सकेगी ता जो स्याना आदमी है जिसने दो चार जून दो हजार आएगी तान वाद